इस तरह से सरकार बदलती है तो पूरी विवस्था बदल जाती है पूरी नीती बदल जाती है हर सरकार की एक अपने काम करने के पोलेसी होती है कि वो किस एरिया को अपना पोलेसी बना रहे हैं कि डिवलप्मेंट को लेकर चल रहे हैं कि नहीं लेकर अभी बहुत तगड़ा आपने दम पर लिये हूं को वाले मिल ubiquग दमार्ण मुशड़र Shosham को वाले मिल आपने दमार्ण मेड़ us bevor बार कंदे देन मेर को सब्सक्राइए ऑज़यो क्या। मेर Σाइब सकताइए… बार बाडि बनाई है जपार सकते हो, जार शर्रेटी है बिवार इसे परेड़ी से कों आदमी है इसे कीट लगा है इसे प्रिटी वाल एक अधिर से कीट लगा है ओरे रहना है अई तो मत जर्म है अमीजिए उयुक्ण robots पूरे समेंत इला देता है आद्र hogy अबर कुर्ष to एक लोकतंदर की खोफसूरती है कि आपको बहुमत में आना आपको सरकार बनाना लेकिन आम लोगों पर इसका बड़ा device से जो लोगों को चुन रहे थे नियताओं को चुनते हैं कि किस तरह से अपने पॉलेशी को पाठीक का अपना पॉलेशी ऑप === एक अपना ऑल क्रण क्वोता है उस हिसाब से लोग अपना स्लेक्टेड करते लेकिन हिसे तरह सरकार बदलती है तो पूरी वेवस्था बदल जाती है पूरी नीती बदल जाती है हर सरकार की एक अपने काम करने की पोलेसी होती है कि वो किस एरिया को अपना पोलेसी बना रहे हैं कि डेवलपमेंट को लेके चल रहे हैं कि नहीं लेके चल लेकिन आम जनता के हिसाब से अगर मेरा विचार रहेगा तो सरकार जो भी है आपको अपने केंद्र सरकार से कि हमको इस्पेशल वो दीजिए उसको स्टेटस देना चाहिए क्योंकि हम कहीं ना कहीं आती पिछला आते हैं ड्यूटू हमारे पास इंडस्ट्रेलाइजेशन नहीं हमारे पास बहुत ऐसा वेवस्ता नहीं है तो केंद्र सरकार आप जैसे डेवलप्मेंट का देखिए बिहार में सरकार ऐसे बदलते हैं जैसे लोग कपड़ा बदलते हैं ठीक है अब जैसे ही सरकार बदलती है तो लोग के मन में बस एक सवाल होता है कि अब जैसे काम हो रहा था जैसे विकेंसी जा रही थी बिहार में वैसे आएगी कि नहीं कंट सवाल रहता है उसके बाद आपको जो अनिम्प्लाइड हैं उनके लिए भी यह सवाल बना रहता है कि क्या उसी से काम करेगी सरकार की नहीं करेगी कि अब किसी और तरह का प्रेशर बनेगा जैसे कि आपने देखा कि जैसे ही सरकार बदली तो दोनों जो पहले कॉलिशन गवर सवाय था तो अब तो कॉलिशन अलग है अब आएगी कि नहीं वेकेंसी यह सवाल जनता में बना रहता है यह के पॉलिटिक्स का एक नुकसान जो है सिधा सिधी जनता पर होता है उनके लिए सवाल मन्शा बनी रहती है जो काम जैसे हो रहा था वो होगा कि नहीं इस तरह का दूइधा सिर्फ वहां तो आप तो सरकार बना लिया लेकिन जनता के मन में क्या है यह जनता की परिशानी के लिए आप कितना सोच रहें कितना तातपर हैं यह इस चीज़ का तो नहीं हो पाता ना जनता पर आप विश्वास कैसे अपना जताएगा नितीश्त कुमार जो भ इस नई सरकार से हम उमीद यही करेंगे कि जिस फिल्यूएंसी से नौकरी आ रही थी बिहार में आने चाहिए इवाओं को जैसा मौका मिल रहा था मिलना चाहिए कार परगती पे था बिहार का वो वो कंटिनी होता रहना चाहिए पाटी कोई भी रहे मुद्दा जो है पर इनका विश्वास बना रहेगा हाला कि अभी बहुत तगडा जھटका लगा है जनता को कि यह ऐसा है कि बार-बार एक परभावी नेता यह नौवी बार शपत लिये हैं उन्होंने नौवी बार शपत लिया है उसके बाद भी एक स्टैंड ऐसा नहीं है कि जिसमें एक श पजबूत सीम नहीं है जो पांस साल कंटीनिव कर सके हमने देखा कि पिछली गवर्मेंट जो 15 साल कंटीनिव की हमने देखा कि नुक्सान भी वा उसका और अभी जो है आपको जब मौकर मिल रहा है आप वरकिंग मिनिस्टर बनके आए हैं वरकिंग सीम की तरह आपको लोग देख रहा तो फिर आप ऐसी घटना क्यों कर देते किस तरह का अपके उपर प्रेशर है या आपके लोगों के उपर फ्रेशर है जो आप जो है इस तरह का डिसीजन ले लेते हैं को आप कॉलिशन में हैं ठीक है जिसके साथ पांस साल पूरा कि यह पीश मजधार में जनता का पूरी तरह से विश्वास ब्रेक करके आपके पास क्या मजबूरी होती जनता वो जानना चाहती है कि उसके बाद आप पे अपनी प्रोड़क्टिव पॉलिटिक्स तो ज्यादा अच्छा है जिसमें जनता का विश्वास बने इस इसलिए कि डवल-इंजिन की सरकार एक पफिर विएर को मिला है केंदडर में भी इंडिये है बाजपा की सरकार है और बिहार की यहार सामधी आई इसमें न दौ लेकिन रोजगार सिर्फ पड़े लिखे लोगों के लिए नहीं उनके लिए भी संभब होना चाहिए जो बिहार में फैक्ट्री लगाने का काम करें हमें उमीद है कि एंडी डबल इंजन की सरकार में लोगों को फाइदा मिले और इस बार सरकार सबसे ज्यादा फोकस फैक्ट्री हुँ लेकिन इस सरकारमें हम उमीद जताते हैं कि डबल इंजन की सरकार में जो विशेश package बिहार को मिलेगा यह उमीद हम लोग को है अर बिहार में डबल इंजन की सरकार की ही जरूध है ताकि उद्धार है ट्रिक्रिथरी पर भी काम हो और एगेंस्ट गया है स्पीकर के देखिए यह डेवल इंजन के सरकार जब बिहार में आएगी जैसे पहले डेवलप्मेंट हो रही थी अब मुझे आसा है कि बिहार का विकास स्यों मुखी विकास बहुत अच्छे धेंग से होगा मुझे याद है लगभग दोहजार उनीस या ब बात आई थी कि सत्रो सो एकड़ जमीन में पूरा इंडर्स्ट्रेल एरिया बनने की बात आई थी यह सब गटबंदन महागडबंदन के सरकार आने के बाद में सारी चीजे ब्रेक हो गए उसका विकास का कोई काज हुआ नहीं फिर मैं सुना हूं कि उस पर फिर चर्चा फि इसमें जो विकास पहले के 10 सालों में बहुत अच्छे ढंग से नीतिज सरकार ने की थी इधर के कालों में वो कभी दर उधर जाने से इसका विकास में बहुत बाधा पड़ी है और धिरे धिरे कुछे क्राइम भी मढ़ना सुरू हो गया था और फिर से वो अभी पूरे नहीं आपाई थी मगर उसका रूप लेना सुरू कर दिया था इसलिए बहुत अच्छा हुआ बिहार वासियों के लिए बहुत अच्छा हुआ है यहार की बिकास के लिए बहुत अच्छा हुआ है अब फ्लोर टेस्ट इसके बाद होने वाली है देखिए क्या रिजलता था इसे तो जब अभी स्वास परताव अध्याक्ष के परती जो आया है, इसी से क्लियर हो जाती है कि फ्लोर टेस्ट में भी नितिस जी की सरकार आएगी. मेरा नाम राजेंडर सिज्वार.